Hello my dear intelligent students and welcome to Magnet Brains. मैं हूं आपका maths mentor Rahul. And students, इस समय आप देख रहे हैं class 8 की जो हमारी टेक्स्ट बुक है NCERT, उसका हम थर्ड चैप्टर कवर कर रहे हैं जिसका नाम है understanding quadrilaterals. और अब तक हम 3.1 और उसके पहले के कॉन्सेप्ट कवर कर चुके हैं पिछले वीडियो में। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज जाके देखिए, क्योंकि वो जरूरी है हमारे चैप्टर के कॉन्सेप्ट के लिए और बेस के लिए। इस वीडियो में हम फोकस करेंगे 3.2 एक्सरसाइज और उसके पहले आने वाले कॉन्सेप्ट पे, जो कि बहुत जरूरी है हमारे एक्सरसाइज को अच्छे से सॉल्व करने के लिए। अब ज्यादा समय मैं आपका बर्बाद नहीं करूंगा इन सब बातों में, हम डायरेक्टली फोकस करेंगे हमारे काम की तरफ। तो अगर आपको याद हो पिछले वीडियो में हमने वीडियो खत्म किया था इस सवाल पे। यह सवाल था एक्सरसाइज 3.1 का लास्ट क्वेश्चन, जिसमें दोनों केसेस में, मतलब इस केस में हमारा आंसर आया था 360 डिग्री, है ना, कितना आया था 360 डिग्री आया था इधर भी और 360 डिग्री आया था इधर भी। पर दोनों सवाल को सॉल्व करते वक्त मेरी जो अप्रोच थी, मेरा जो सॉल्व करने का तरीका था वो थोड़ा अलग था। अगर मैं आपको एक quick what do you call rewind करा दूं तो मैंने क्या किया था इसमें पहले, इसमें मैंने पहले ये एंगल की मदद से ये एंगल निकाला था, because they form a linear pair. What is a linear pair? जब एक स्ट्रेट लाइन पे कोई दो एंगल साथ में जुड़े होते हैं तो उनका सम 180 आता है, ये कहलाती है लीनियर पेयर प्रॉपर्टी। ठीक है, ये आप पढ़ चुके हैं। तो यदि ये एंगल 90 है तो दूसरा वाला कितना होगा सर? टोटल होता है 180, आपने 90 माइनस कर दिया तो 90 बचेगा, बिल्कुल ठीक। इधर पे भी टोटल होगा 180, आपने 30 कर दिया माइनस तो रिमेनिंग बचेगा 150। एंड थर्ड वाले के लिए आपको थर्ड एंगल पता होना चाहिए था, और वो हमने कैसे निकाला था, तो वो हमने निकाला था कुछ इस प्रकार की 90 30 और ये थर्ड एंगल जिसको हम बोल रहे हैं मान लीजिए ए, इनको जोड़ने पे आना चाहिए था 180, क्योंकि ये क्या है, एक ट्रायंगल के अंदर के एंगल है, इंटीरियर एंगल है, और इनका सम कितना आता है 180 आता है। तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इन दोनों को जोड़ के 180 से माइनस कर दिया था हमने, तो इन दोनों को जोड़ के आया था 120, तो ए की वैल्यू आई थी 180 में से 120 घटा दीजिए तो मतलब 60 डिग्री होगी इस एंगल की वैल्यू। और जब ये एंगल 60 है तो फिर से लीनियर, लीनियर पेयर का उपयोग करते हुए हम क्या कर सकते हैं, हम y की वैल्यू निकाल सकते हैं कि अगर ये 60 है तो ये कितना होगा, 120 होगा। और फिर इन तीनों को जोड़ के हमने निकाला था, हमारा सम कितना आया था 180 डिग्री। अब यहां पे जो दो वर्ड मैंने यूज किए वो थे इंटीरियर एंगल और एक्सटीरियर एंगल। ये दो वर्ड्स आपको बहुत काम आएंगे, ठीक है। What is interior and exterior? Something which is inside is called interior. तो मतलब ये 90, 30 और ये जो 60 जो हमने निकाला था, ये तीनों इंटीरियर एंगल्स हैं एंड एक्स वाई और जेड वो कहां है, फिगर के बाहर है, तो वो एक्सटीरियर एंगल्स हैं। तो ये डिफरेंस क्लियर होगा तो आसानी से हम सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। ये था फर्स्ट वाले में। सेकंड वाले में मैंने क्या किया था, सेकंड वाले में मैंने आपको ये बताया था कि भाई साहब इन दोनों को जोड़ने पे आएगा 180, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन पे है तो लीनियर पेयर है। उसी तरह इन दोनों को जोड़ने पे आएगा 180, उसी तरह इन दोनों को भी जोड़ने पे आएगा 180, और यहां वाले एंगल और W को जोड़ने पर भी आएगा 180। जब आप इन चारों को जोड़ेंगे, जब आप इन चारों को ऐड करेंगे तो 180, 180, 180, 180 मिला के कितना हो जाएगा, चार बार 720। इस 720 में से, इस 720 में से मुझे अंदर के एंगल्स नहीं चाहिए तो मैं उनको क्या कर दूंगा, माइनस कर दूंगा। बट अंदर के जो एंगल्स हैं उनका सम मुझे पता है, तो मैं चारों को अलग-अलग माइनस करने की जगह एक बार में चारों को जोड़ के, क्योंकि 360 आता है इसलिए 360 माइनस कर दूंगा। अब आपने सबको जोड़ा था, सब में से अंदर वाले आप माइनस कर रहे हैं, तो बचे हुए क्या होगा, रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट होगा बाहर वाले एंगल्स का सम। तो ये कितना हो जाएगा, 360 हो जाएगा। क्या आपको ये समझ में आया? अब नोट करने वाली बात यह है, मतलब point to be noted my lord is that कि यहां पे एक क्वाड्रिलेटरल था जिसकी चार साइड्स होती है, तब भी बाहरी एंगल मतलब एक्सटीरियर एंगल्स का सम आया 360 डिग्री। यहां पे एक ट्रायंगल था जिसकी साइड्स कितनी होती है, तीन होती है, जहां पे तीन एंगल्स होते हैं वहां पे भी सम कितना आया, 360 degree. And this brings to the concept that we are going to learn, जो हमें पढ़ना है आज, which is sum of the measure of the exterior angles of a polygon. तो हमें इस पे ध्यान देना है। क्या होता है जब आप एक्सटीरियर एंगल्स का सम निकालते हैं। अब पॉलीगॉन आप सबको पता है पॉलीगॉन क्या होता है। सब पॉलीगॉन एक सिंपल क्लोज्ड कर्व होता है जो कि लाइन सेगमेंट का बना हुआ हो। अब उदाहरण के तौर पे यहां पे आपके लिए क्या दिया गया है, एक पेंटागन दिया गया है। क्या दिया गया है, पेंटागन। तो अब तक आपने क्या देख लिया है, तो अब तक हमने ये देख लिया कि ट्रायंगल के बाहरी एंगल्स मतलब एक्सटीरियर एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री। क्वाड्रिलेटरल जिसके चार साइड्स होते हैं उसके भी बाहरी एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री। और मैं ये दावे से कह सकता हूं कि पेंटागन के बाहरी एंगल्स का सम भी 360 डिग्री होगा। सर कैसे, जरा यहां ध्यान दें, एक बार हम इस डायग्राम को चेक करते हैं।
अच्छा मुझे एक बात बताइए, ये तीन और ये एंगल जोड़ने पे कितना आएगा? सर वो एंगल थ्री और ये पूरा एक स्ट्रेट लाइन है तो ये 180 के बराबर आना चाहिए। ठीक है, तो मैं एक काम करो, अंदर वाले एंगल को डी बोल रहा हूं, तो जरा यहां ध्यान देना। मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा कि three plus D is equal to 180 degree and the reason is linear pair, जिसको मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं एलपी। क्या लिख रहा हूं? एलपी। अब यहां पे दो और सी को जोड़ने पे कितना आएगा? सर दो और सी को जोड़ने पर भी 180 आएगा, क्योंकि वो भी एक स्ट्रेट लाइन ही है, कुछ इस प्रकार। अच्छा एक और बी को जोड़ने पे कितना? तो सर एक और बी को जोड़ने पर 180 आना चाहिए। ठीक है, इसी तरीके से ए और पांच को जोड़ने पे कितना? तो ये ए, ये छोटा बी लिखा है मैंने, स्मॉल बी कैपिटल बी, ताकि डिफरेंस समझ में आ जाए। तो पांच और ए भी हो जाएगा 180 डिग्री। और सबका रीजन वही है कि वो लीनियर पेयर फॉर्म कर रहे हैं। और लीनियर पेयर क्या होता है सर? स्ट्रेट लाइन पे जब आप एंगल्स का बंटवारा करेंगे तो आपको जो दो एंगल मिलेंगे उनको जोड़ने पे 180 डिग्री आता है। ठीक है, तो यहां पे मिलेगा 4 प्लस ई हो जाएगा 180 के बराबर। क्या आपको यह समझ में आया? क्या यहां तक कोई दिक्कत नहीं सर? अब जरा मुझे एक बात बताइए, क्या मैं किसी तरीके से, क्या मैं किसी तरीके से angle A plus B plus C plus D plus E निकाल सकता हूं? कितना होगा? हाँ सर, आपने ही पढ़ाया है कि किसी भी पॉलीगॉन के अंदर के एंगल्स का सम निकालने का फॉर्मूला इज वेरी सिंपल. जितनी साइड्स हैं उसमें से दो काट लीजिए टैक्स का और गुणा कर दीजिए 180 से। ठीक है, तो 5 माइनस टू कितना हो जाएगा सर? 5 माइनस टू हो जाएगा 3, 3 इंटू वन एट्टी करेंगे तो कितना आएगा सर? 3 इंटू वन एट्टी करने पे आएगा 540 डिग्री। <clears throat> सॉरी, कितना आएगा? 540 डिग्री। एट थ्री ट्वेंटी फोर, चार या दो ऊपर, थ्री वन थ्री, फोर फाइव। चलिए, मतलब इन चारों एंगल्स को जोड़ने पे 540 डिग्री आना चाहिए। क्या इतना समझ में आया? जी सर। अब जरा यहां देखिए, मैं इन सबको ऐड करने का प्रयास कर रहा हूं, तो जब मैं इन सबको ऐड करूंगा मुझे क्या मिलेगा सर? हमको मिलेगा one plus two plus three plus four plus five. ये पांच एंगल जो कि क्या है, एक्सटीरियर एंगल्स हैं, बाहर के एंगल्स हैं। वो कहां है? पेंटागन के बाहर है। और साथ में मिलेगा प्लस करने पे A plus B plus C plus D plus E. तो इन सबको जोड़ने पे क्या आएगा सर? 180 को पांच बार मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब कितना हो जाएगा? 18 फाइव जा होता है, एट फाइव जा फोर्टी, जीरो या फोर ऊपर नाइन हंड्रेड।
क्या हमारा कैलकुलेशन करेक्ट है? यस सर। क्या कहीं कोई दिक्कत? नो सर। अब यहां ध्यान देना, ये कितना हो गया? 900। अब इसमें से मुझे किस चीज की वैल्यू पता है? Sir A plus B plus C plus D plus E की वैल्यू आपको पता है कितनी? 540 डिग्री आपने ही निकाली है, बिल्कुल ठीक। तो यहां लिख रहा हूं मैं 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5, इन सबको जोड़ने पे आएगा 900 और उसमें से काट दीजिए 540, क्योंकि A plus B plus C plus D इनको जोड़ने पे तो 540 आ रहा है। तो इस तरफ ये थे पॉजिटिव, साइड चेंज करेंगे तो नेगेटिव। कितना आएगा सब्ट्रैक्ट करने पे, माइनस करके दिखाइए सर। 900 में से 540 अगर माइनस करेंगे, 5 की जगह आ जाएगा 9 की जगह 8, 10 की जगह आ जाएगा यहाँ, यहाँ पे कुछ नहीं आएगा तो 0 0, 10 में से 4 गया 6, 8 में से 5 गया 3, 360 डिग्री। अब ध्यान देना यहाँ पे एंगल 1 क्या है सर? एक्सटीरियर एंगल है। एंगल 2 क्या है सर? एक्सटीरियर एंगल है। एंगल 3, एंगल 4, एंगल 5, सारे एंगल्स एक्सटीरियर एंगल हैं क्योंकि वो पेंटागन के बाहर हैं। और हम जो कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं उसका नाम क्या है? Sum of the measure of exterior angle, मतलब सारे एक्सटीरियर एंगल को जोड़ने पे कितना आएगा वो पता लगाना था। तो हमने यहां पे क्या पता लगाया कि पेंटागन के केस में सम कितना आ रहा है? 360 डिग्री। तो जरा इसको ध्यान में रखते हुए अगर आपको ये कॉपी करना है तो कॉपी कर लीजिए, 2 मिनट वीडियो पॉज करके। मैं आगे बढ़ रहा हूं। तो यहां से मुझे क्या मिल रहा है? यहां से मुझे यह मिल रहा है कि जरा ध्यान देना यहां पे कि ट्रायंगल के केस में बाहरी एंगल्स, एक्सटीरियर एंगल्स का सम कितना? 360। क्वाड्रिलेटरल जिसको मैं यहां पे स्क्वायर शेप में बना रहा हूं, इसके भी बाहरी एंगल्स का सम कितना? 360। पेंटागन जिसको मैं कुछ इस तरीके से बना रहा हूं, इसके भी बाहरी एंगल्स का सम कितना? 360 डिग्री। आप जब आप सेम एक्सरसाइज करते हैं हेक्सागन के लिए, हेप्टागन के लिए या फिर डेकागन के लिए भी, किसी के लिए भी करते हैं तो उन सबका सम कितना आता है? 360 डिग्री आता है। मतलब, मतलब कि किसी भी पॉलीगन में, किसी भी पॉलीगन में उसके एक्सटीरियर एंगल्स का सम हमेशा 360 डिग्री आएगा। तो कोई आपसे पूछेगा कि जरा इंटीरियर एंगल्स के बारे में बताइए, तो इंटीरियर एंगल्स का सम बताने के लिए आपको नंबर ऑफ साइड्स पता होना चाहिए। बट एक्सटीरियर एंगल के केस में आप डायरेक्टली लिख सकते हैं कि वो 360 डिग्री आएगा। क्या आपको ये समझ में आया? Yes sir. अब कॉन्सेप्ट समझ में आया तो हम थोड़ा सा क्वेश्चंस भी सॉल्व कर लेते हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा सा। अब यहाँ पे एग्जांपल देख लेते हैं हम, सेम कॉन्सेप्ट पे बेस्ड एग्जांपल 1 है जिसमें आपको x की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे क्या दिया है आपको? यहाँ पे आपको दिया है एक पेन-, एक पॉलीगॉन जिसको हमको इंग्लिश में बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। क्या बोलते हैं?
क्वाड्रिलेटरल, इसके आपको तीन एंगल्स बताएं, तीन बाहरी एंगल्स, आपको एक चौथा एंगल बताना है। कैसे सॉल्व करेंगे सर? बहुत सिंपल है, आपने अभी पढ़ाया कि किसी भी पॉलीगॉन के बाहरी एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री। तो मतलब मैं लिख सकता हूं कि 110 degree plus 50 degree plus 90 degree और x, इन सबको जोड़ने पे 360 डिग्री आना चाहिए। जी सर, अब इनको हम जोड़ेंगे तो ये जाएगा 250। क्या कोई समस्या, क्या कोई शंका मन में? सर 90 और 110 को जोड़ेंगे तो हो जाएगा 200 और 50 और तो 250। तो x की वैल्यू कितनी सर? 360 डिग्री में से 250 डिग्री माइनस कर देंगे तो हमें मिलेगा 110 डिग्री x की वैल्यू। तो मतलब ये एंगल कितना है, 110 डिग्री। इस तरीके से हम यूज करते हैं एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी है ये? Exterior angle property of polygon. Exterior angle property of polygon. क्या आपको ये समझ में आई? जी सर। क्या सवाल समझ में आया? क्या था सवाल में? तीन बाहरी एंगल दिए थे, चौथा निकालना था, हमें चारों को जोड़ने पे 360 आता है ये पता है, इसलिए हमने ऐड करके आंसर निकाल के x की वैल्यू फाइंड कर दी। आसान सवाल, जल्दी हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम थोड़े और क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन है बेसिकली आपके ट्राइडीज जो होते हैं ना उनमें से उठाया हमने, उनमें से लिया है ताकि आप उनको भी समझ पाए कि सवाल में कहना क्या चाह रहा है और कॉन्सेप्ट को डेवलप कर पाए। अब जरा ध्यान दें, take a regular hexagon figure 3.10। तो हमारा जो फिगर 3.10 है वहां पे एक रेगुलर हेक्सागन दिया है आपको, ठीक है। What is a regular hexagon, ये आपको पता होना चाहिए। एक हेक्सागन का मतलब होता है हेक्स, वर्ड सिमिलर है 6 के, तो हेक्सागन में कितनी साइड्स? 1 2 3 4 5 6 साइड्स। रेगुलर का मतलब क्या होगा कि सारी साइड्स बराबर एक दूसरे के और सारे एंगल्स भी बराबर। चलिए, what is the sum of the measures its of its exterior angle X Y Z P Q R, उसके बाहरी एंगल्स का सम क्या होगा ये आपको बताना है। सर आपने सिखाया है कि sum of exterior angles of a polygon is always 360 degree, तो जब आपको सम पूछेगा इन सबका तो आप कितना लिखोगे, 360 डिग्री। और आप क्या लिखोगे साथ में कि sum of exterior angles of a polygon is 360 degree always. अब जब आपसे वो साबित करने को बोलेंगे तो कैसे करोगे, तो जरा यहां ध्यान देना। देखो अगर मैं एक को ही शुरू करूं तो ये हो जाएगा a plus x equal to 180 degree, ठीक है। ऐसे ही करते करते आपके पास आएगा लास्ट में a plus x y r है ना इक्वल टू 180 डिग्री।
जब आप इन सबको ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा सिक्स ए, क्योंकि सारे एंगल्स की वैल्यू बराबर है अंदर वाले, तो ऐसे ए छह बार ऐड करोगे तो सिक्स ए, और यहाँ पे आएगा x plus y plus z plus p plus q plus r should be equal to 180 into कितने बार है 180 सर छह बार। चलिए हेक्सागन के इंटीरियर एंगल्स का सम कितना होता है? सर आपने सिखाया था कि इंटीरियर एंगल्स का सम, इंटीरियर एंगल्स का सम, मैं थोड़ा हिंदी में लिख रहा हूं लेकिन हमें ऐसे नहीं लिखना है, आप देखोगे sum of interior angles is equals to कितना सर, जितनी साइड माइनस टैक्स इंटू 180 डिग्री, तो साइड है 6, टैक्स कटेगा 2 और मल्टीप्लाई कर देंगे 180 से, कितना होगा सर 4 इंटू वन एटी। अब मैं इसको पूरा लिख भी नहीं रहा, ठीक है, मल्टीप्लाई करके क्यों समय बर्बाद करें। तो क्या होगा यहाँ पे, क्या मैं सिक्स ए की जगह, सिक्स ए बेसिकली है क्या, सारे एंगल्स को जोड़ने पे क्या आएगा, क्योंकि ए रिपीट हो रहा है तो 1 2 3 4 5 6, सिक्स ए आएगा। तो सिक्स ए की जगह पे मैं लिख रहा हूं फोर इंटू वन एट्टी, कोई दिक्कत? और यहां पे ये सारे के सारे x plus y plus z p plus q plus r equal to six into one eighty degree. अच्छा इन दोनों को माइनस कर दें अब, तो हमें क्या मिलेगा, तो हमें मिलेगा x plus y plus z plus p plus q plus r should be equal to six times one eighty minus four times one eighty. ठीक है, अब सर ये कैसे सॉल्व होगा, या तो मल्टीप्लाई करके माइनस करके देख लो, या फिर अगर मैं आपको थोड़ा सा दिमाग की बत्ती जलाने को बोलूं तो जरा यहां ध्यान देना। सिक्स इंटू वन एटी, एक सौ अस्सी छह बार, ठीक है, मतलब मान लीजिए कोई वेरिएबल x छह बार माइनस फोर इंटू वन एटी, वही वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय फोर और आपको माइनस करनी है, तो ये कितने 180 हैं सर, ये छह एक सौ अस्सी हैं, चार एक सौ अस्सी हमने हटा दिए तो कितने बचेंगे सर, छह में से चार हटाए तो दो बचेंगे। तो यहां पे मैं लिख रहा हूं टू इंटू वन एटी डिग्री, जिसको आप मैथमेटिकली 360 डिग्री भी लिख सकते हैं। एक बार फिर से क्या बोला मैंने सर, सिक्स इंटू वन एटी था, बिल्कुल ठीक, क्या था, छह बार आपने 180 को गुणा किया और आप उसमें से घटा क्या रहे हैं सर, 180 को चार बार गुणा करना। उदाहरण के लिए आपके पास छह चॉकलेट है और आपने चार चॉकलेट हटा दी तो कितनी बची, दो चॉकलेट। अब मान लो चॉकलेट की जो कंपनी उसका नाम है 180, तो आपके पास छह एक सौ अस्सी हैं, आपने चार एक सौ अस्सी हटा दिए तो कितने बचेंगे, दो एक सौ अस्सी, तो दो एक सौ अस्सी। क्या ये समझ में आया जी सर? मल्टीप्लाई करने पे आएगा 360, मतलब यहां पे भी इन सब का सम, किसका sum, X Y Z P Q R, इन सबको जोड़ने पे 360 आया। चलिए आपको ये कॉपी करना है तो कर लीजिए, तब तक मैं दो मिनट पॉज कर लेता हूं। एंड हो गया है तो मैं स्क्रीन यहाँ पे करता हूं क्लियर एंड हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड पार्ट क्या बोल रहा है आपसे, is X equal to Y equal to Z equal to P equal to Q equal to R, मतलब क्या बाहरी सारे एंगल्स बराबर हैं? सर जब अंदर के एंगल्स बराबर हैं तो बाहर के एंगल्स बराबर क्यों नहीं होंगे? बिल्कुल वाजिब लॉजिक है आपका। अगर हम इसको मैथमेटिकली देखें तो यहां ध्यान देना, <coughs> सॉरी, तो a plus x आ रहा है कितना, 180 है ना, और a plus y भी कितना आ रहा है, क्यों? क्योंकि भाई साहब यहां ध्यान देना, एकदम सटीक बात करेंगे अपन, यहां ध्यान देना कि यहां पे है a plus x किस तरह की लाइन पे, सीधी लकीर पे, दोनों को जोड़ने पे कितना आना चाहिए सर 180, a plus y को जोड़ने पे कितना आना चाहिए सर 180। अब जब ये दोनों पक्ष बराबर हैं तो ये दोनों पक्ष भी बराबर हो जाएंगे, मतलब a plus x बराबर हो जाएगा a plus y के। अब जब a और a बराबर हैं तो कैंसिल हो सकते हैं, तो आपको क्या मिलेगा, इसी तरीके से ये सारे एंगल भी बराबर होंगे। तो आप क्या लिखोगे, रीजन क्या लिखोगे यहां पे, तो रीजन आप एक ये भी प्रूफ कर सकते हो और नीचे लिखोगे similarly x equal to y equal to z equal to p equal to q equal to r। And y में क्या रीजन लिखोगे आप, y में ये रीजन भी लिख सकते हो कि since, since it is a regular hexagon, कौन सा हेक्सागन है, regular hexagon, interior angles would be equal, interior angles would be would be equal. And क्योंकि इंटीरियर एंगल बराबर है तो ऑब्वियस सी बात है एक्सटीरियर एंगल भी बराबर हो जाएंगे। Therefore exterior angles would also be equal, would मतलब कहने का सार ये है कि भाई साहब जब अंदर के एंगल्स बराबर हो गए तो बाहर के एंगल्स भी बराबर हो जाएंगे। क्या आपको ये समझ में आया? क्या ये हर जगह पे होता है? नहीं, ये खाली स्पेशल केस में होता है। कौन सा स्पेशल केस? रेगुलर हेक्सागन का केस या कोई भी रेगुलर पॉलीगन का केस जहां पे सारी साइड्स और सारे एंगल्स क्या होते हैं, बराबर होते हैं। चलिए यहां पे होती है स्क्रीन क्लियर एंड हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक तीन है हमारा, आपको क्या पता लगाना है कि इंटीरियर एंगल का सम, इंटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी और एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी है। अभी थोड़े समय पहले आपने ही मुझे बताया था कि sir x plus y plus z plus p plus q plus r करने पे 360 डिग्री आएगा। आएगा कि नहीं? यस सर। क्या बोलेंगे आप इसको? इसको बोलेंगे exterior angle property EAP of a polygon.
चलिए अब यहां ध्यान दें, सबको जोड़ने पे कितना है 360 डिग्री। और हमने पिछले वाले जो स्लाइड है उसमें एक और चीज पकड़ी थी कि ये सारे एंगल क्या होंगे, बराबर होंगे। तो मैं लिख रहा हूं x equal to y equal to z equal to p equal to q equal to r। क्या इसमें कोई समस्या नहीं सर? तो इन सबको जोड़ने पे 360 और ये सब आपस में बराबर। कितने ये लोग सर? छह साथी हैं। तो क्या मैं इसको रिफ्रेम करके 6x लिख सकता हूं? आप मुझे ये बताइए। क्या बोल रहा हूं मैं? इस सेंटेंस को, इस इक्वेशन को मैंने मॉडिफाई करके सिंपल करके लिख दिया 6x। Sir कैसे? देखो सारे एंगल एक दूसरे के बराबर है, तो मतलब y भी x के बराबर, z भी x के बराबर, p भी x के बराबर, q भी x के बराबर, r भी x के बराबर। जब सारे x के बराबर है तो कितने हो जाएंगे sir? x x x x x x छह बार, तो लिखा हमने 6x। क्या आपको यह समझ में आया? Yes sir. अब यहां से आप निकाल सकते हैं x की वैल्यू कितनी आएगी, कितनी? 60 डिग्री। अब आपको मुझे बताना है ये x था क्या, ये x कहां रहता है? सर ये पॉलीगॉन के बाहर रहता है, तो इसको क्या नाम देते हैं हम? सर इसका नाम है एक्सटीरियर एंगल। तो कितना आया एक्सटीरियर एंगल का वैल्यू? 60 डिग्री आया। क्या आपको ये समझ में आया? Yes sir. कहीं कोई शंका मन में? No sir. तो ये वाला सवाल होता है हमारा पहला पार्ट सॉल्व, जिसमें हमारा एक्सटीरियर एंगल आया कितना? 60 डिग्री। अब सेकेंड पार्ट क्या बोल रहा है सर? इंटीरियर एंगल की बात कर रहा है। कितने हैं इंटीरियर एंगल सर? 6। सबकी वैल्यू कितनी है सर? सबकी वैल्यू बराबर है ए के, बिल्कुल ठीक। तो 1 2 3 4 5 6, और इन सबको जोड़ने पे कितना आएगा सर? आपने जो सिखाया है उसके हिसाब से 6 माइनस टू इंटू वन एट्टी करना पड़ेगा, तो हमें आसानी से सॉल्व करने को मिल जाएगा। अब यहां पे देखें, यहां हो जाएगा सिक्स ए क्योंकि 6 एक जैसे हैं, और इधर पे मिलेगा फोर इंटू वन एट्टी डिग्री। ये कौन सा फॉर्मूला लगाया मैंने? ये लगाया मैंने इंटीरियर एंगल्स के सम का फॉर्मूला, जिसमें क्या होता है जितनी sides minus tax into one eighty, ठीक है। अब यहां पे इसको मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेरा समय थोड़ा सा वेस्ट हो जाएगा कि पहले मल्टीप्लाई करूं फिर कैंसिल करूं। तो सिक्स इंटू वन एट्टी ये कैंसिल हो गया, तो आपको कितना मिलेगा सर? हमें मिलेगा यहां पे सिक्स थ्री जा एटीन, तो थर्टी। और जब फोर को थर्टी से गुणा करोगे तो ए की वैल्यू आएगी 120 डिग्री। मतलब इंटीरियर एंगल कितना है? 120 डिग्री है। चेक करने का तरीका सर, ये दोनों आजू बाजू में रहते हैं, तो जब ए की वैल्यू 120 है और x की वैल्यू 60 है, और क्योंकि ये आजू बाजू में रहते हैं, लीनियर पेयर फॉर्म कर रहे हैं, तो उनको जोड़ने पे 180 आना चाहिए।
तो माय लॉर्ड चेक करके बताइए 180 आ रहा है क्या? सर 120 और 60, 1 2 3 4 5, हाँ सर 180 आ रहा है। तो मतलब ये क्या है? मतलब ये लीनियर पेयर है, मतलब हमने सवाल सही सॉल्व किया है। क्या आपको ये समझ में आया? जी सर। कहीं कोई शंका मन में? नहीं सर। तो यहां पे स्क्रीन हो जाती है हमारी क्लियर। हमने एक्सटीरियर निकाला 7, इंटीरियर निकाला 120, और ये किसमें होगा? सिर्फ रेगुलर हेक्सागन में। कल को किसी और हेक्सागन में यही वैल्यू डाल के मत बैठ जाना कि मेरा आंसर तो बुक के आंसर से या फिर सवाल के आंसर से मैच नहीं हो रहा। तो भैया अगर 6 साल के बच्चे को आप 12 साल के बच्चे के कपड़े पहनाएंगे तो कैसे फिट होंगे? उसी तरीके से जिसके लिए एप्लीकेबल है वहीं पे फिट करें, कृपया दूसरे की चीज एक में ना फिट करें। समझ में आया? यस सर। अब देखो क्या बोल रहा है फोर्थ पार्ट में, repeat this activity for the cases of a regular octagon. Octagon में क्या होता है? 8 एंगल। तो कैसे निकालेंगे उसके एक्सटीरियर एंगल्स? सर उसके एक्सटीरियर एंगल का सम होगा 180, सॉरी कितना होगा? 360। उसके हो जाएंगे 8 हिस्से, तो हम निकाल सकते हैं बिल्कुल ठीक। कितने होंगे उसके हिस्से? 8। तो मतलब कितना सर? एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, ठीक है। और उसका interior angle, sir interior angle के लिए पहले तो हमें सम निकालना पड़ेगा। सम कैसे निकालते हैं सर? जितनी साइड्स माइनस टू टैक्स का इंटू हो जाएगा 180 और उसको डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ एंगल से, ठीक है। ये कैसे आया ये जरा यहां पे ध्यान देना। देखो ऑक्टागन में कितनी साइड्स सर? 8 होती है, ठीक है। एक्सटीरियर एंगल का सम होता है 360 डिवाइड बाय 8, क्योंकि रेगुलर ऑक्टागन है मतलब सारे बाहरी एंगल्स बराबर, तो हर एक को निकालने की जगह हम डिवाइड बाय 8 करके निकाल सकते हैं, बात बराबर ही पड़ेगी। इंटीरियर एंगल्स के लिए पहले आपको इंटीरियर एंगल्स का सम पता होना चाहिए। सम निकालने का क्या फॉर्मूला है सर? सम निकालने का फॉर्मूला आपने ही सिखाया था कि जितनी साइड्स हैं उसमें से टैक्स काट दीजिए 2 तो माइनस टू और गुणा कर दीजिए 180 से, तो आपको सम मिल जाएगा। अब ये जो सम है ये बटना किसमें है सर? ये ऑक्टागन के सारे एंगल्स में बराबर बटना है, क्योंकि रेगुलर ऑक्टागन है जिसके सारे एंगल्स क्या होते हैं? बराबर होते हैं, इसीलिए बराबर बांटने के लिए डिवाइड बाय 8 कर दिया, क्योंकि ऑक्टागन के अंदर होंगे 8 एंगल्स, ठीक है। ये समझ में आया? ये सर ये आपको क्या देगा? ये आपको देगा six into one eighty whole divide by eight, तो यहां आ जाएगा 3, यहां आ जाएगा 4। कुछ और कैंसिल हो रहा है क्या? यस सर। सर ये 4 और 180 कैंसिल हो जाएगा, 4 4 जा 16, 4 5 जा 20, बिल्कुल ठीक। 45 इंटू तीन करने पे कितना आएगा जरा जोड़ के बताइए सर। 45 इंटू थ्री करने पे थ्री फाइव जा फिफ्टीन, Three four twelve, one thirteen, one thirty five degree आएगा। तो मतलब ऑक्टागन के केस में, ऑक्टागन के केस में इंटीरियर एंगल हो जाएगा कितना सर 135, एक्सटीरियर एंगल कितना हो जाएगा सर केवल 45, और इन दोनों को जोड़ के चेक कर लो 180 आ रहा है तो मतलब हमारा जवाब सही है, क्योंकि दोनों कहां पे होंगे, वो भी लीनियर पेयर ही फॉर्म करेंगे, क्योंकि एक बाहर का एंगल एक अंदर का एंगल मिलके एक सीधी पट्टी का बना देंगे, स्ट्रेट लाइन। तो पांच पांच दस, चार तीन सात एक आठ, एक सौ अस्सी आना चाहिए, बिल्कुल ठीक। चलिए ये हो गया सॉल्व। अगला क्या है हमारे पास, तो अगला है हमारे पास अ रेगुलर 20 गन। अब 20 गन में होगा क्या, पहले हम देखते हैं एक्सटीरियर एंगल की कहानी। तो सर एक्सटीरियर एंगल के लिए जोड़ने पर तो फिक्स ही है कितना, 360, तो ये होगा 360। और कितने हिस्से होंगे सर, 20 गन है मतलब 20 हिस्से होंगे, क्योंकि 20 एक्सटीरियर एंगल बनेंगे और क्योंकि रेगुलर है तो सारे एंगल्स बराबर होंगे। तो इस 360 के 20 हिस्से आप डिवाइड करोगे, 0 से 0 कैंसिल, 18 डिग्री आएगी एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू। अब जरा हम ध्यान देते हैं इंटीरियर एंगल पे। तो अब इंटीरियर एंगल का वैल्यू निकालने के लिए पहले ये पता लगाना पड़ेगा कि इंटीरियर एंगल्स को जोड़ने पे कितना आएगा। तो सर 20 साइड्स हैं, दो कटेंगी टैक्स में और बचा हुआ गुणा हो जाएगा 180 से। ये क्या हो गया सर, ये हमने निकाला इंटीरियर एंगल्स का सम कितना आएगा। अब इसको हम डिवाइड करेंगे किससे सर, इंटीरियर एंगल्स कितने होंगे उनसे, क्योंकि रेगुलर है तो मतलब सारे एंगल बराबर होंगे, तो किसी एक की वैल्यू निकालने के लिए डिवाइड कर देंगे कितने हिस्से करने हैं उससे। तो डिवाइड बाय 20 कहां से लाए हम, तो ये डिवाइड बाय 20 ऐसे आया कि इस 20 गन के 20 एंगल होंगे जो कि बराबर होंगे, तो डिवाइड बाय 20 करके हर एक का हिस्सा निकाल लेंगे। यहां से मिला आपको 18 इंटू वन एट्टी, क्या मिला 18 इंटू वन एट्टी, क्योंकि 20 माइनस 2 करने पे 18 और नीचे आएगा आपके पास 20, तो 2 नाइन जा टू टेन जा, है ना, और ये एक 0 से 0 कैंसिल, तो 18 नाइन जा करने पे आपको मिलना चाहिए कितना, इंटीरियर एंगल का वैल्यू। चेक कीजिए सर, एट नाइन जा सेवेंटी टू, टू यहां सेवन ऊपर, नाइन वन जा नाइन और सात और जोड़ना है तो 162 आना चाहिए। तो 162 होगी हमारे इंटीरियर एंगल की वैल्यू, 18 डिग्री हमारे एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू। चेक करने के लिए एक बार ऐड कर लेंगे क्या दोनों को जोड़ने पे 180 आ रहा है, एक सौ बासठ और 18, 6 और 2 8, सॉरी आठ और दो दस, कैरी छह और एक सात एक आठ, हाँ एक सौ अस्सी आ रहा है, मतलब हमने कैलकुलेशन सही किया है। तो कैसे करते हैं इन सवालों को सॉल्व? सर एक्सटीरियर एंगल निकालने के लिए 360 डिवाइड बाय जितने हिस्से चाहिए, बिल्कुल ठीक। इंटीरियर निकालने के लिए पहले सम निकालना पड़ेगा, फिर उसको डिवाइड करना पड़ेगा कितने हिस्से चाहिए उनसे, और ऐसा करने पे हमें हमारा आंसर मिल जाता है। चलिए यहां पे होती है स्क्रीन क्लियर एंड हम मूव करेंगे आगे। हमारे पास एग्जाम्पल टू है, जो आपसे सवाल क्या पूछ रहा है, आपसे सवाल ये पूछ रहा है कि find the number of sides of a regular polygon whose each exterior angle has a measure of 45 degree। तो सवाल में आपसे पूछ रहा है कि आपको एक रेगुलर पॉलीगॉन के नंबर ऑफ साइड्स बताने, तो number of sides, number of sides of regular polygon, इसकी बात हो रही है, ठीक है, ये आपको पता लगाना है। मैंने मान लिया ये x है, ठीक है। अब जरा मुझे ये बताइए कि सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स कितना होता है? Sir sum of exterior angles regardless of the sides कितने हैं पॉलीगॉन के, हमेशा 360 ही रहता है, बिल्कुल ठीक। अब क्योंकि ये रेगुलर पॉलीगॉन है, ठीक है, तो क्या सारे एक्सटीरियर एंगल बराबर होंगे? जी हाँ। तो मेजर ऑफ ईच एंगल कितना है, ये हमें सवाल में बताया गया है, कितना होगा सर? सवाल में दिया है 45 डिग्री, कितना? 45 डिग्री। अब जरा यहां ध्यान दें, आपके पास मेजर निकालने का तरीका क्या है सर? 360 होता है टोटल सम, डिवाइड कर देंगे इसको नंबर ऑफ साइड्स से, तो हमें यह पता लग जाएगा कि कितना होगा हर एक एंगल का वैल्यू, जो कि हमें सवाल में पहले से पता है 45 डिग्री। एक बार फिर से क्या था सर, ये है एक्सटीरियर एंगल का सम 360, ठीक है। अब पॉलीगॉन में जितने साइड्स होंगे उतने ही एंगल्स होंगे, यस सर, तो हमने लिख दिया एक्स। पर इनको हम डिवाइड क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये रेगुलर पॉलीगॉन है, मतलब सारे एंगल्स की वैल्यू बराबर होगी, मतलब अगर एक एंगल 45 है तो सारे एंगल 45 होंगे। हमें पता लगाना था कितनी साइड्स हैं, तो हमने एक सिंपल जो हमारा फॉर्मूला था फिलहाल उसको अप्लाई किया, जो ये कहता है कि एक्सटीरियर एंगल, मतलब हर एक एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना चाहिए sir, interior angle, sorry exterior angle का जो सम होता है उसको डिवाइड करना चाहिए नंबर ऑफ साइड से। तो बेसिकली ये था टोटल पीस और इतने हिस्से हुए और हर एक के हिस्से में 45 आया, ठीक है। ये सिंपल सा गणित है कि ये था टोटल जोड़ने पे इतने हिस्से किए और हर एक के हिस्से में आया 45। तो अब आपको बताना है कितने हिस्से किए, तो वो कैसे पता लगाओगे सर? 360 ये 45 यहां पे है, सिंपल इधर आएगा, तो इसको मैं एक काम करते हैं ऐसे लिख लेते हैं, क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? क्योंकि x यहाँ पे क्या कर रहा था, डिवाइड, साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लिकेशन। अब यहाँ ध्यान दें, 45 यहाँ क्या कर रहा है सर, मल्टीप्लिकेशन, साइड चेंज करेगा तो क्या करेगा सर, डिवाइड करेगा। क्या कोई शंका मन में? नहीं सर। अब 360 और 45 को आप कर रहे हैं डिवाइड तो कितना मिलेगा आपको सर? हम करेंगे इसको डिवाइड तो 45, अ, पहले हम करते हैं 9 से, चलिए ठीक है, यहाँ पे मैं दोबारा लिख रहा हूँ ताकि कोई कोई कंफ्यूजन ना हो। तो 9 कितना, फोर जा थर्टी सिक्स है ना, एंड ये हो जाएगा नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ठीक है। और सर फाइव वन जा फाइव एट जा, तो x की वैल्यू आ रही है मेरे हिसाब से 8। मतलब कितने साइड्स हैं इस पॉलीगन के? इस रेगुलर पॉलीगन के 8 साइड हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्टागन बोलते हैं। तो find the number of sides, तो कितने साइड्स हो गए, 8। कैसे पता है लगाया आपने sir? Total sum divided by the measurement of each angle. 360 था, बटने पे 45 मिला, तो कितने हिस्से हुए वो पता लगाने के लिए हमने इन दोनों को डिवाइड कर दिया। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नो सर। चलिए यहाँ पे होती है स्क्रीन क्लियर एंड हम मूव करेंगे अगले सवाल की तरफ। हमारी exercise 3.2 यहाँ पे होती है स्टार्ट, और हमें जो चीजें कुछ अननोन क्वांटिटी पता करनी है पहले सवाल में। अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये ट्रायंगल है, क्या पता लगाना है इसका? एक्सटीरियर एंगल, और साथ में क्या जानकारी दी है सर? दो और एक्सटीरियर एंगल दिए हैं। मैं कौन सी प्रॉपर्टी यूज करूँगा? तो सर फर्स्ट वाले के लिए यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं using exterior angle property of polygon. क्या मिलेगा आपको सर? हमको मिलेगा कि 125 प्लस 125 प्लस x तीनों को जोड़ने पे आना चाहिए 360 डिग्री, ठीक है। 125 और 125 जोड़ने पे कितना सर? 250, 250, और साथ में x और तीनों को जोड़ने पे आ रहा है 360, ठीक है। अब 250 को वहाँ कर देंगे माइनस, तो x equal to 360 minus 250, ठीक है। That is x की वैल्यू आ जाएगी 6 में से 5 गया तो 1, 3 में से 2 गया तो 1, तो x की वैल्यू आ जाएगी 110 डिग्री। क्या इसमें कोई शंका? नहीं सर, आसान था सवाल। यस सर, आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं 2 मिनट के लिए, इसके बाद मैं इरेज कर रहा हूँ इसको। चलिए कर लिया copy, good boys and girls. Up next सेकेंड पार्ट है इसका, बी पार्ट है, उसमें भी आपको चार एंगल, कौन से एंगल के बारे में बताना है, एक्स जो कि एक बाहरी एंगल है। अगर ये एंगल 90 है तो ये एंगल कितना होगा सर, वो भी 90 होगा, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पे कितना आता है 180। तो यदि एक 90 है तो दूसरा भी क्या होगा, 90 ही होगा। फिर से तो exterior angle property of a polygon क्या बोलती है सर, प्रॉपर्टी बोलती है कि चारों एंगल्स या पांचों एंगल्स हैं इस केस में, सबको जोड़ने पे आना चाहिए 360 डिग्री। तो 60 90 60 90 70 एक्स और पांचवें वाले को 90 को जोड़ने पे कितना मिलना चाहिए सर, इन सबको जोड़ने पे मिलना चाहिए 360 डिग्री। कितना मिलना चाहिए 360 degree, because it is exterior angle property. अब यहां ध्यान देना, 90 और 90 हो गया कितना सर 180, 180 और 60 कितना हो जाएगा सर 240, 240 और 70 कितना हो जाएगा सर 240 और 70 हो जाएगा 310। क्या कोई शंका मन में? नहीं सर। एक बार फिर से 90 और 90 180, 180 और 60 हो जाएगा 240, 240 और 70 हो जाएगा 310 plus x is equal to 360 degree. चलिए अब यहां ध्यान देना, तो x निकालने के लिए क्या करोगे सर, x हो जाएगा 360 में से आप 310 घटा दीजिए और x की वैल्यू पा जाइए। तो 360 में 310 घटाए तो कितना बचेगा, 3 3 कैंसिल, 6 में से 1 गया 5, तो 50 डिग्री होनी चाहिए x की वैल्यू। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? No sir. कौन सी प्रॉपर्टी यूज की? तो हमने एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी यूज की, जो कहती है कि किसी भी पॉलीगन के बाहरी एंगल्स को जोड़ने पे 360 आना चाहिए। चलिए यहां पे करता हूं मैं स्क्रीन को क्लियर एंड हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, find the find the measure of each exterior angle of a regular polygon of nine sides. क्या बोला उसने, कितनी साइड्स है रेगुलर पॉलीगॉन की? 9 साइड्स है, ठीक है। तो सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स कितना होता है मुझे बताओगे? अरे बोलो भाई, है 180। कौन बोला ये? अंदर के ट्रायंगल के अंदर का सम नहीं पूछ रहा हूं, बाहर का पूछ रहा हूं सर। एक्सटीरियर एंगल का सम होता है 360 डिग्री, ठीक है। नंबर ऑफ साइड बताओगे पहले केस में कितना है? तो नंबर ऑफ साइड्स है फर्स्ट केस में 9 सर, ठीक है। 9 वाले को क्या बोलते हैं? नोनागन, ऐसा कुछ बोलते हैं ना, नोनागन। हाँ, तो वो आप रिवाइज करें ना किसको क्या बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। अब मेजर ऑफ ईच एंगल कैसे निकालोगे?
सर कुल मिला के है 360, हिस्से करने हैं 9, क्योंकि सारे हिस्से होंगे बराबर, तो जितनी एक की वैल्यू उतनी सबकी वैल्यू। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे 360 डिवाइड बाय 9 करने पे 9 चौके 36, तो 40 डिग्री आनी चाहिए हर एक एक्सटीरियर एंगल की value of a regular polygon having 9 sides. कौन सा पॉलीगन? रेगुलर पॉलीगन, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये हो गया सॉल्व, यस सर। अब इसका सेकंड पार्ट क्या बोल रहा है, कितनी साइड्स है? 15 साइड्स है, तो इसी में हम थोड़ा आलस दिखाते हुए एडिटिंग कर देते हैं। आपने ये सॉल्व कर लिया, गुड। चलिए तो यहां पे हम लिख रहे हैं 15, यहां पे भी हम लिखेंगे 15, पर डिवाइड करके आंसर हम निकालेंगे कितना आएगा देखते हैं। सर 15 टू जा होता है 30, बिल्कुल ठीक, और 15 5 15 4 जा 60, तो 24 डिग्री आनी चाहिए हर एक एंगल की वैल्यू। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में एक बार चेक कर लो। 15 टू जा 30, 6 बचेगा कैरी, 15 4 जा 60, तो 24 डिग्री आएगी तब जब रेगुलर पॉलीगॉन की 15 साइड्स होंगी। कॉन्सेप्ट वही है, कुल मिला के कितना हिस्से कितने होंगे, हर एक के हिस्से में कितना आएगा। क्या आपको यह समझ में आया? जी सर। इसी के साथ यह सवाल भी होता है समाप्त और हम अग्रसर हो रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। सवाल क्रमांक 3 है हमारा, तीसरा सवाल एक्सरसाइज का। How many sides does a regular polygon have if the number of if the measure of exterior angle is 24 degree. चलिए इसमें क्या बोल रहा है, यदि आपकी आंखें टिमटिमा रही हैं ये सोचिए कि ऐसा हमने पहले भी किया है, जी हाँ, अभी इसका एग्जैक्ट रिवर्स प्रोसेस किया था, तो आंसर तो आएगा इसका कितना, हाँ 15, बिल्कुल ठीक, शाबाश। अपने अपनी पीठ थपथपाई यदि आपने आंसर बोला है 15, पर वो तो हो गया, हमने अभी सॉल्व किया था इसलिए। यदि एग्जाम में ऐसा प्रश्न आ जाए तो कैसे उससे निपटेंगे वो अब विधि हम देखने वाले हैं। चलिए यहां पे तो सबसे पहले हम लिख रहे हैं सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स कितना होता है ये बताएंगे मुझे। Sir sum of exterior angles होता है 360 डिग्री। बहुत बढ़िया, काफी होनहार विद्यार्थी हैं हमारे। चलिए धन्यवाद। आप मुझे ये बताइए सवाल के हिसाब से मेजर ऑफ ईच एंगल कितना है? तो sir measure of each angle है 24 डिग्री। चलिए ठीक है, अब इसमें हमें और क्या चीजें पता होनी चाहिए? सर नंबर ऑफ साइड्स पता होना चाहिए जो कि नहीं पता है, जो कि पता लगाना है। तो let number of sides be x, ठीक है। अब यहां ध्यान देना, मेजर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? तो sir measure of each angle निकालने का जो फॉर्मूला है, जो आपने तंत्र मंत्र दिया है, वो कुछ इस प्रकार है कि जितना सम होता है, जितना सम होता है उसके कितने हिस्से करने हैं उससे डिवाइड कर दीजिए, आपको मेजर मिल जाएगा, आपको एंगल की वैल्यू मिल जाएगी। क्या एंगल की वैल्यू हमें पहले से मिल चुकी है? यस सर, बहुत बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो 24 degree is equals to 360 degree divide by x। आप क्या करेंगे सर, x यहां पे डिवाइड कर रहा है, साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लाई करेगा, बहुत खूब, धन्यवाद। तो x into twenty four degree equal to 360 degree, क्या इसमें कोई शंका नहीं सर। अब 24 जो यहां मल्टीप्लाई कर रहा है वो साइड चेंज करेगा तो क्या करेगा, डिवाइड करेगा। तो x equal to तीन सौ साठ डिवाइड बाय 24 हो जाना चाहिए। यस सर। अब हम क्या करेंगे सर, इसको 12 से कैंसिल करके देखते हैं, बिल्कुल ठीक। तो 12 टू ज़ा 24, 12 थ्री ज़ा 36, ठीक है। एंड 2 और 30 को जब आप कैंसिल करेंगे तो 30 डिवाइड बाय 2 मतलब हो जाएगा 15 साइड्स। कितनी साइड्स? 15 साइड्स। तो यदि आपके प्रश्न पत्र में, मतलब एग्जाम के क्वेश्चन पेपर में यदि ऐसा सवाल आएगा तो क्या करेंगे, sum divide by measure of each angle, तो आपको मिल जाएंगे नंबर ऑफ साइड्स। क्या आपको यह समझ में आया? जी सर। यदि आप इस पर्टिकुलर प्रश्न के उत्तर को अपनी नोटबुक में उतारना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। मैं कर रहा हूं स्क्रीन को क्लियर, ठीक है। चलिए यहां पे हो गया स्क्रीन के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सवाल क्रमांक 4 है हमारा। हाउ मेनी साइड्स, कितनी साइड्स होंगी यदि इंटीरियर एंगल है आपकी बार, regular polygon have if the each of the interior angle is 165 degree. अब तक आपको एक्सटीरियर एंगल दे रहे थे, अब आपको इंटीरियर एंगल दे दिया है। कैसे करेंगे सर? इंटीरियर एंगल है 165 डिग्री, ठीक है। आप जरा इसको सॉल्व करने के दो तरीके मैं आपको दोनों सिखा रहा हूं, ठीक है। जो आपको पसंद आए वो रखिए, जो नहीं पसंद आए वो छोड़ दीजिए, चलिए वो आपकी मर्जी है। तो पहले मैं लिख रहा हूं यहां पे, मैंने लिखा कि भाई साहब इंटीरियर एंगल है 165 डिग्री। क्या मैं एक्सटीरियर एंगल निकाल सकता हूं? हाँ सर, जब इंटीरियर एंगल पता हो तो एक्सटीरियर एंगल निकालना तो हमारे बाएं हाथ का खेल है, तो लोग बाएं हाथ से ही सॉल्व कर देते हैं। तो एक्सटीरियर एंगल कितना होगा सर? 180 में से 165 माइनस कर दीजिए। बेहद ही गंदी हैंडराइटिंग होने की वजह से वापस से दाएं हाथ को बुलाया गया है यहाँ पे। तो हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि 180 में से एक सौ पैंसठ घटा दीजिए तो आपको एक्सटीरियर एंगल मिल जाएगा, क्योंकि रेगुलर पॉलीगॉन में या किसी भी पॉलीगॉन में एक्सटीरियर और इंटीरियर एंगल को जोड़ने पे 180 ही आता है। सारे नहीं, कोई एक पेयर, क्या बोल रहा हूं मैं, कोई एक पेयर को जोड़ेंगे जब आप, एक pair of interior and exterior angle जो कि एक दूसरे से कनेक्टेड है। राम को गोपी से कनेक्ट नहीं करना है, राम को श्याम से कनेक्ट करना है, ठीक है। तो जब राम श्याम आजू बाजू में रहेंगे तब तो एक pair of interior and exterior angle को जोड़ने पे कितना आता है, 180। तो आपने यहां पे क्या किया, इंटीरियर आपको पता है, जोड़ने पे कितना आता है आपको वो पता है, तो आप एक्सटीरियर निकाल सकते हैं। सब्ट्रैक्ट कीजिए कितना आएगा, तो सर सब्ट्रैक्ट करने पे आएगा 10 में से 5 गया 5, 7 में से 6 गया तो 15 डिग्री आना चाहिए। किसकी वैल्यू, एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू आनी चाहिए 15 डिग्री। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नो सर। तो 15 डिग्री है एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू। अब हम क्या कर सकते हैं सर, हमें सम पता है, सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स कितना होता है, 360 degree. Measure of one exterior angle कितना दिया है, कितना निकाला है आपने, कितना निकाला है सर, 15 डिग्री। अब यहां पे ध्यान देना, मेरे एक सवाल का जवाब दो, क्या है ये, तो क्या सारे एंगल बराबर होंगे? यस सर। तो नंबर ऑफ साइड्स क्या करना है सर, वो तो पता लगाना है। तो नंबर ऑफ साइड्स को हम क्या कर लेंगे, लेट कर लेंगे, मतलब अज्यूम कर लेंगे नंबर ऑफ साइड्स कितना होगा, तीन, नंबर ऑफ साइड्स कितना होगा, एक्स। अब सवाल ये है आपसे, आप सभी से कि जरा ध्यान से कान और आंख नाक मुंह खोल के मुझे ये बताइए कि अगर आपको एक्सटीरियर एंगल का मेजर निकालना हो, का वैल्यू निकालना हो तो क्या करते हैं? सर आप ही ने हमें एक फॉर्मूला पढ़ाया है कि measure of exterior angle is equal to जितना जोड़ने पे आना चाहिए उसके हमने जितने भाग करने हैं उससे डिवाइड कर देंगे। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। यहां पे मतलब हमारे लिए 15 हो जाएगा किसके बराबर, 360 डिवाइड बाय एक्स के बराबर। अब ये एक्स क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है, साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लीकेशन, तो x into पंद्रह degree is equal to 360 degree. क्या आपको ये समझ में आया? Yes sir.
तो अब यहाँ पे हो जाएगा क्या सर, 15 जो है मल्टीप्लाई कर रहा है, साइड चेंज करेंगे तो डिवाइड करेगा, बिल्कुल ठीक। तो x equal to 360 divide by 15, तो आप जब सॉल्व करेंगे इसको तो कितना आएगा सर, 15 टू जा होता है 30 और 15 फोर जा होता है कितना 60। तो पन, तो x की वैल्यू 24 मतलब नंबर ऑफ साइड्स कितने, तो नंबर ऑफ साइड्स हो जाएँगे 24। ये हो गया तरीका क्रमांक एक। क्या आपको ये समझ में आया? इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने पहले एक्सटीरियर एंगल से सॉरी पहले इंटीरियर एंगल से एक्सटीरियर एंगल निकाला, फिर एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके सम से डिवाइड करके हमने ये पता लगाया कि कितनी साइड्स होंगी। क्या आपको ये समझ में आया? यदि ये समझ में आया तो कॉपी कर लीजिए, मैं दो मिनट पॉज ले रहा हूं, एक दो। चलिए अब कर रहा हूं मैं स्क्रीन को क्लियर एंड मैं आपको सिखा रहा हूं दूसरा तरीका। अब दूसरा तरीका क्या है, तो भाई साहब तरीका क्रमांक दो ये है कि इंटीरियर एंगल कितना दिया है आपको, एक रेगुलर पॉलीगन में कितने कितना होगा इंटीरियर एंगल, हम वो भी पता लगा सकते हैं। कैसे सर, वो पता लगाने के लिए पहली बात तो नंबर ऑफ साइड्स पता होना चाहिए। तो let number of sides be x. अब आप मुझे ये बताइए, आप मुझे ये बताइए कि जब नंबर ऑफ साइड्स x है तो सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स कितना होगा? सर आपने जो फॉर्मूला सिखाया है उसके हिसाब से जितनी भी साइड्स होती हैं माइनस करेंगे दो टैक्स का और गुणा कर देंगे 180 से। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर, कहीं कोई दिक्कत नहीं सर। अब मुझे ये बताइए, जब सम पता है आपको और आपको ये पता है कि रेगुलर पॉलीगन है तो मेजर ऑफ ईच एंगल कैसे निकालते हैं सर? क्योंकि रेगुलर पॉलीगॉन है, या फिर मैं इसको अच्छे से लिखूं तो एक मिनट क्षमा चाहते हैं, तो measure of each interior angle, हाँ तो कहां थे हम सर? आप कुछ सर बोल रहे थे, हाँ तो सर हम ये बोल रहे थे कि जब आपको इंटीरियर एंगल निकालना हो और किसी रेगुलर पॉलीगन का निकालना हो तो सिंपल सा फंडा है कि जितना उनका सम है, जितना उनका सम है उसको डिवाइड कर दीजिए जितनी उनकी साइड्स है। भाई जितनी साइड्स होंगी उतने एंगल होंगे। तो ये है टोटल कितना था, ये हो गया कितने हिस्से करने हैं, तो डिवाइड करके हर एक का हिस्सा निकाल लीजिए। अब 10 चॉकलेट है, 5 हिस्से करने, तो हर एक एक हिस्से में कितने आएँगी, दो दो, कैसे पता लगाया, 10 डिवाइड बाय 5, तो टोटल डिवाइड बाय कितने हिस्से करने हैं। अब आपको ये वैल्यू पता है, आपको मेजर ऑफ ईच एंगल पता है कितना है सर, 165 डिग्री। तो मैं लिख रहा हूं यहां पे कि 165 degree is equal to x minus two और यहां पे into 180 whole divide by x. क्या ये इक्वेशन समझ में आई? यस सर। अब आप क्या कर सकते हैं सर, x जो है डिवाइड कर रहा है वो साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा 165x इस तरफ हम ब्रैकेट को कर देंगे ओपन, तो हमें मिलेगा 180x माइनस तीन सौ साठ। क्या कोई समस्या नहीं सर? अब हम क्या करेंगे सर, इधर उधर अलट पलट कर देंगे तो माइनस थ्री सिक्सटी जब यहां आएगा तो हो जाएगा प्लस थ्री सिक्सटी, ठीक है। और ये 180x में से एक सौ पैंसठ एक्स हम कर देंगे माइनस, क्योंकि यहां पे था पॉजिटिव, साइड चेंज करेगा तो नेगेटिव। तो 360 में से आप कितना घटा रहे हैं, तो सर माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा 15x, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड करके x की वैल्यू पता लगा सकते हैं कि 360 डिवाइड बाय 15 करने पर हमें मिलेगा x, डिवाइड करोगे तो 15 टू ज़ा 30, 15 फोर ज़ा 60, तो 24 आएगा x, मतलब नंबर ऑफ साइड्स कितने हैं 24। वहां पे आपने क्या किया, तो पहले मेथड में हमने इंटीरियर से निकाला एक्सटीरियर, फिर एक्सटीरियर से किया टोटल सम को डिवाइड, और सम को डिवाइड करने पे हमें मिल गया नंबर ऑफ साइड्स। इस वाले में आपने इंटीरियर एंगल का यूज करके पहले निकाला इंटीरियर एंगल्स का सम, फिर इसको किया नंबर ऑफ साइड से डिवाइड, फिर उसकी वैल्यू जो कि पहले से सवाल में गिवन थी 165, उसके बराबर रख के सॉल्व करके आपने नंबर ऑफ साइड्स निकाला। ये दोनों तरीके सही हैं, आपको जो उपयोग करना है वो उपयोग कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। <coughs> सॉरी, तो ये पूरा आपके हिसाब से कि आपको क्या करना है। चलिए यहां पे होती है स्क्रीन क्लियर एंड ये सवाल हो गया हमारा सॉल्व, एंड हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की तरफ। सवाल क्रमांक 5 है हमारा, is it possible to have a regular polygon with each measure with measure of each exterior angle as 22 degree? क्या करेंगे हम सर, आपको पता है कि सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स होता है कितना, तो हमारे हिसाब से सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स होता है 360 डिग्री। अब क्या बोल रहा है, मेजर कितना है हर एक एंगल का, तो sir measure of each angle ये बोल रहा है कि 22 डिग्री है। हमें पता लगाना है सही है कि नहीं है, मतलब हम बेसिकली यहां पे अभी जांच कर रहे हैं, हम सीआईडी टाइप्स हो गए कि हमें पता लगाना है ये सच है कि झूठ है। चलिए अब नंबर ऑफ साइड्स कितने होंगे सर, क्योंकि रेगुलर है तो हम एक्स मान लेते हैं, नंबर ऑफ साइड्स भी एक्स। कैसे पता लगाते हैं नंबर ऑफ साइड्स, अगर पता हो तो measure of each angle. Sir formula है कि measure of each exterior angle, अगर हम बिल्कुल प्रिसाइज होके लिखें एकदम एसीपी सर टाइप की एक भी गलती नहीं होनी चाहिए, कि measure of each exterior angle would be 360 divide by number of sides मतलब x। तो 22 बराबर हो गया 360 बटे x के। अब हम क्या करेंगे सर, x जो यहां डिवाइड कर रहा है साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लाई करेगा, तो 22 इंटू एक्स हो गया 360 के बराबर। तो x कितना हो जाएगा सर, 22 जो यहां डिवाइड कर रहा मल्टीप्लाई कर रहा है साइड चेंज करेगा तो डिवाइड करेगा, तो 360 डिवाइड बाय 22 इसका मतलब समझे दया? नहीं समझे सर। यदि डिवाइड करने पे आ गया परफेक्ट नंबर, मतलब जिसमें डेसिमल या फ्रैक्शन नहीं है, तो मतलब जवाब सही है। पर अगर डेसिमल की हल्की सी भी, मतलब ऐसे पायल की छनक भी आ गई कि छन करके मैं आ गया, तो मतलब समझ लेना कि नंबर ऑफ साइड नहीं होगा। क्या नहीं होगा? क्योंकि भाई नंबर ऑफ साइड डेसिमल कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता नंबर ऑफ साइड डेसिमल में। तो इसलिए हम क्या करेंगे, डिवाइड करके चेक करेंगे हमारा आंसर परफेक्ट नंबर आ रहा है या फिर लाइक इंटीजर आ रहा है या फिर डेसिमल आ रहा है या फ्रैक्शन आ रहा है। तो आप डिवाइड कीजिए, मेरे हिसाब से तो आएगा ये डेसिमल में या फ्रैक्शन में। कितना होगा सर? पहले टू से कर लेते, टू से करेंगे तो 180 अपॉन ग्यारह, ठीक है, मतलब 180 अपॉन ग्यारह करेंगे तो इलेवन एट जा एट नहीं, कितना होगा सर? इलेवन वन जा इलेवन, आपके लिए बचेगा 70, है ना। तो 70 मतलब इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, तो सिक्सटीन पॉइंट समथिंग, ठीक है। आप क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे since number of sides is not a natural number. भाई what do you mean by natural number, ये बताएंगे आप मुझे। जी हाँ, काउंटिंग नंबर। अब भाई नंबर ऑफ साइड्स तो काउंटेबल होनी चाहिए ना, तो 16.5 साइड्स कभी हो सकती है क्या कि 16 साइड्स पूरी बनी है, 16वें के बाद वाली साइड थोड़ी सी बनी उसके बाद में छोड़ दिया, ऐसे हो ही नहीं सकता, फिर नंबर पॉलीगॉन ही नहीं है। तो since number of sides is not a natural number, therefore therefore this angle is not possible, therefore exterior angle of a regular polygon measuring, मैं सब लिख दे रहा हूं, बाकी आप अपने आप से लिख लेना कि measuring 22 degree is not possible. क्या बोला हमने? Is not possible. क्या लिख रहा है स्टेटमेंट में? मैंने स्टेटमेंट में लिखा कि exterior angle of regular polygon measuring 22 degree is not possible. Hindi में कि किसी भी पॉलीगॉन के एक्सटीरियर एंगल मतलब बाहरी एंगल की मात्रा का मेजर 22 डिग्री होना असंभव है। इसी के साथ यह सवाल होता है हमारा सॉल्व। हम कर रहे हैं स्क्रीन को क्लियर एंड मूव करेंगे सेकेंड पार्ट की तरफ। सेकेंड पार्ट में हमसे पूछ रहा है can it be an interior angle of a regular polygon and why. मतलब यदि 22 डिग्री एक्सटीरियर एंगल नहीं तो इंटीरियर एंगल हो गया होगा क्या? बेसिकली सवाल आपसे चाह रहा है कि यार कहीं तो फिट करवा दो इसे बेचारे को, इंटीरियर में एक्सटीरियर में। चले एक्सटीरियर में तो नहीं हो पाया, अब इंटीरियर का भी देख लेते एक बार। तो सर अगर इंटीरियर एंगल, अगर इंटीरियर एंगल है कितना सर, अगर इंटीरियर एंगल है 22 डिग्री तो एक्सटीरियर एंगल कितना होगा आप मुझे बता सकते हैं क्या?
सर होता यह है कि इन दोनों का पेयर फॉर्म करता है लीनियर पेयर, बिल्कुल ठीक। तो इन दोनों को जोड़ने पे आता है 180। अब यदि एक की वैल्यू है 22 तो दूसरा कैसे निकाल सकते हैं? सर जो दोनों को जोड़ने पे आ रहा है 180, आपने एक की वैल्यू हटा दी तो आपको दूसरे की वैल्यू मिल जाएगी। कितनी मिलेगी? माइनस करने पे 10 में से 2 गया 8 और 17 में से 2 गया तो 5, 158 डिग्री। मतलब अगर इंटीरियर एंगल है 22 तो एक्सटीरियर एंगल होना चाहिए 158 डिग्री। परंतु किंतु एक्सटीरियर एंगल 158 पॉसिबल है या नहीं है, पहले तो हमें वो चेक करना पड़ेगा। तो वो कैसे चेक करेंगे? तो सर आप ही ने सिखाया है कि sum of exterior angles is कितना, 360 डिग्री। <clears throat> तो हमने ये मान लिया कि लेट इस केस में नंबर ऑफ साइड्स भी कितनी, x। अगर नंबर ऑफ साइड्स x है, what does that mean कि एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू क्या होगी? तो sir measure of exterior angle निकालने का जो फॉर्मूला है वो कुछ इस प्रकार है कि सम यानी जोड़ने पे कितना आएगा उसको डिवाइड कर दो x से, मतलब कितने पार्ट्स चाहिए आपको। अब इनकी वैल्यू तो आपको पता है, एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी है सर 158 डिग्री आप ही ने निकाली अभी, तो 158 डिग्री इक्वल टू 360 अपॉन x। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 158 इंटू एक्स, क्योंकि x वहां डिवाइड कर रहा है, साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लाई। अब वापस भेजेंगे किसको, नंबर को, तो x के साथ वो मल्टीप्लीकेशन में है, साइड चेंज करेगा तो डिवाइड करेगा किसको, 360 डिवाइड बाय 158, कितना 158। अब देखने वाली बात यह है या समझने वाली बात यह है कि क्या x की वैल्यू 158 से डिवाइड करने पे 360 को क्या एग्जैक्ट कोई नेचुरल नंबर दे रही है क्या? तो सर x की वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेटली डिवाइड करने पे आएगी डेसिमल में, ठीक है। तो सिंस x, तो आप क्या लिखोगे, since x is not a natural number, is not a natural number. आप चाहे तो इसको 2 से डिवाइड करके या 8 और 1 9, 9 5 कितना होता है, नहीं 9 और 5 होगा 14, 3 से नहीं होगा, तो 2 से डिवाइड करके देखिए, और अगर सिंप्लीफाई हो रहा है तो वो भी करके देखिए, लेकिन मेरे हिसाब से तो ये फर्दर डिवाइड नहीं होगा, नेचुरल नंबर नहीं मिलेगा। तो since x is not a natural number, therefore number of, therefore measure of interior angle of a regular polygon कितना? 22 degree is not possible, is not possible. क्या लिख दिया हमने कि भाई साहब ना एक्सटीरियर में पॉसिबल है ना इंटीरियर में पॉसिबल है, क्योंकि हमारे x की वैल्यू नेचुरल नंबर नहीं आ रही है। मतलब x की value counting number natural number आएगी तभी हम बोल सकते हैं कि ऐसा कुछ एंगल पॉसिबल है, अन्यथा रेगुलर पॉलीगन में ऐसा एंगल होना पॉसिबल नहीं है। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। तो यहां पे होती है स्क्रीन क्लियर। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सवाल क्रमांक 6 क्या बोल रहा है आपसे? पहला question, what is the minimum interior angle, what is the minimum interior angle possible for a regular polygon, ठीक है, एंड why. अब आपको यहां ध्यान देना है, ठीक है, हम दोनों सवाल का जवाब साथ में देंगे। सेकंड सवाल क्या है? What is the maximum exterior angle possible for a regular polygon, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, जब आपको मिनिमम इंटीरियर चाहिए तो क्या मैं बोल सकता हूं कि तब मैक्सिमम एक्सटीरियर होगा? है सर, समझ में नहीं आया। देखो दोनों को जोड़ने पे आता है 180, कहो हाँ या ना? हाँ सर। इसमें से अगर आप इंटीरियर को मिनिमम मतलब सबसे कम कर देंगे तो जो एक्स्ट्रा होगा वो कहां जाएगा पूरा, कि भैया एक्सटीरियर तुम संभालो। तो इंटीरियर ने बोला मैं खुद को रख रहा हूं मिनिमम एकदम छोटी सी जगह में, बाकी पूरी जगह किसकी है? एक्सटीरियर की है। तो मतलब जब इंटीरियर मिनिमम होगा तो मैक्सिमम होगा एक्सटीरियर, ये बात आपको समझ में आ गई? यस सर। तो बेसिकली दोनों सवाल एक ही चीज पूछ रहे हैं, minimum interior would give you maximum exterior. उदाहरण एक और ले लीजिए यदि आप, तो जब आप आपके एग्जाम में मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे आपके मिनिमम मार्क्स कितने होते हैं सर? मिनिमम मान लो 100 मार्क्स का एग्जाम है, ठीक है, तो आपने बोला मेरे मिनिमम 20 नंबर तो आएंगे आएंगे, तो मतलब मैक्सिमम कितने जा सकते हैं, तो बाकी 80 जा सकते हैं। ये समझ में आया? तो जब एक चीज मिनिमम हो जाएगी तो उसके साथ चलने वाली दूसरी चीज को मैक्सिमम होना पड़ेगा। क्या आपको ये समझ में आया? मिनिमम का मतलब होता है कम, सबसे कम इतना ही है, ठीक है, सबसे कम इतना होगा, और मैक्सिमम का मतलब सबसे ज्यादा, ठीक है। तो जब इंटीरियर एंगल मिनिमम हो जाएगा, एक्सटीरियर एंगल को मैक्सिमम होना पड़ेगा। अब यहां ध्यान देना, सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल कितना है? 360 डिग्री, ठीक है, ये हमें पता है, है ना। अब एक चीज मुझे ये बताओ, जब आपको मेजर ऑफ ईच एंगल निकालना होता है, what is the formula? तो sir measure of each angle Measure of each angle का फॉर्मूला होता है sum divide by number of sides, divide by number of sides, ठीक है। अब यहां ईच एंगल की जगह मैं लिख रहा हूं measure of exterior angle each, ठीक है। तो measure of each exterior angle, ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है, एक एक वर्ड, इसलिए सब लिखना जरूरी है। तो मैं यहां पे लिख दे रहा हूं measure of each exterior angle. क्या बोला मैंने? Sum upon number of sides. अब जरा ध्यान देना, सम कितना है 360, नंबर ऑफ साइड्स कितना है? अब सर वो तो हर एक पॉलीगन में अलग अलग होती है, ठीक है। सबसे कम किसमें होती है सर? सबसे कम होती है ट्रायंगल में कितनी साइड्स? तीन साइड्स। फिर आता है क्वाड्रिलेटरल चार साइड्स, पेंटागन पांच, हेक्सागन छह। अब मुझे एक बात बताओ, आपके घर में एक पिज्जा आया है, ठीक है, अभी नहीं आया है, मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूं, दरवाजे की तरफ मत देखो। तो आपके घर में एक पिज्जा आया है, घर में खाने वाले सदस्य हैं चार, ठीक है, क्या आपको बड़ा पीस मिलेगा? यस सर। अगर यही सदस्य हो जाते हैं छह, तो क्या आपको कंपैरेटिवली छोटा पीस मिलेगा? यस सर। यदि सदस्य होते हैं खाली दो, तो क्या आपको आधा पिज्जा मिलेगा? यस सर। मतलब जितने हिस्से करने होंगे वो जब बढ़ते जाएगा तो हर एक का हिस्सा कम होते जाएगा। ये समझ में आया? ये बहुत ही सामान्य सा कॉन्सेप्ट है जो मैं यहां यूज करने वाले, कि जितने ज्यादा हिस्से करोगे हर एक व्यक्ति के फेवर में, हर एक पार्टी के फेवर में कम कम हिस्सा आएगा। अगर एक व्यक्ति पूरा पिज्जा खा रहा है तो उसको पूरा पिज्जा मिलेगा, यदि दो खा रहे हैं तो उसको आधा मिलेगा, यदि तीन खा रहे हैं तो एक तिहाई मिलेगा, चार खा रहे हैं तो एक चौथाई मिलेगा। तो मतलब जब नंबर ऑफ पार्टीज बढ़ जाएगा या नंबर ऑफ डिवाइडर्स बढ़ जाएगा कि कितने लोगों में बंटना चाहिए, कितने हिस्से होने चाहिए, तो जब हिस्सेदारी बढ़ जाएगी तो हर एक व्यक्ति का हिस्सा कम हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है। अब यहां ध्यान देना, मुझे चाहिए मैक्सिमम एक्सटीरियर एंगल, मतलब एंगल की वैल्यू सबसे ज्यादा होनी चाहिए। मतलब मैं वो केस ढूंढ रहा हूं या फिर वो तरीका ढूंढ रहा हूं जिसमें मेरा जो एंगल है वो सबसे ज्यादा हो जाए। अब जब आपको हिस्सा ज्यादा चाहिए, आपको एंगल का मेजर ज्यादा चाहिए, आपको हिस्सा ज्यादा चाहिए, तो क्या होना चाहिए सर? ज्यादा हिस्से के लिए बंटवारा कितने लोगों में हो रहा है वो कम होना चाहिए। तो अगर मुझे पिज्जा में ज्यादा हिस्सा चाहिए तो मैं बाकी लोगों को भगा दूंगा कि आप घर के बाहर चले जाओ, आपको ये काम है, आपको वो काम है, ताकि हिस्से मांगने वाले लोग या फिर जिनके बीच में हिस्सा होगा वो लोग कम हो जाएं। क्या आपको ये समझ में आया? जी यस सर। तो मतलब अगर मुझे किसी को सबसे बड़ी वैल्यू देनी है तो मैं 360 को सबसे छोटी वैल्यू से डिवाइड करूंगा। किससे डिवाइड करूंगा? सबसे छोटी वैल्यू। तो सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है? तीन। तो 360 को जब मैं तीन से डिवाइड करूंगा तो मुझे मिलेगा 120 डिग्री। इससे छोटे एक और दो वो नंबर्स हैं, परंतु पॉलीगॉन में तीन से छोटी साइड्स नहीं हो सकती, वरना वो पॉलीगॉन बनेगा ही नहीं। तो मिनिमम साइड्स है तीन, तो मैक्सिमम एक्सटीरियर एंगल क्या हो जाएगा? 120 हो जाएगा। तो इसको लिखने का तरीका हम ऐसे लिख रहे हैं कि मिनिमम नंबर ऑफ साइड्स मतलब मिनिमम हिस्से, मतलब मिनिमम हिस्से कितने हो, कितने होंगे, कितने उम्मीदवार हैं जिनको पिज्जा चाहिए? सर कम से कम तीन लोग तो होंगे, क्योंकि मैं, मेरा भाई या बहन या फिर मेरे पिताजी, ये तीन लोग तो हैं ही घर पे, बाकी लोग सब चले गए। हमने मम्मी को भेज दिया, मौसी को भेज दिया, नानी दादी को भेज दिया, लेकिन ये तीन लोग कहीं नहीं गए। तो कितने लोग हैं यहाँ पे? तीन। ठीक है, तो मिनिमम नंबर ऑफ साइड्स कितना? तीन। तो मैक्सिमम एक्सटीरियर एंगल कितना हो जाएगा? सर 360 डिवाइड बाय तीन कर दीजिए, मतलब मिनिमम हिस्सेदारी, मतलब मिनिमम नंबर ऑफ हिस्सा, कितने लोगों को हिस्सा चाहिए वो मिनिमम कर दीजिए, तो हिस्सेदारी मैक्सिमम हो जाएगी 120 डिग्री। ठीक है, जितने हिस्से करने थे उसको जब मैंने मिनिमम कर दिया तो वो हो जाएंगे 120। अब जब आपसे पूछेगा कि मैक्सिमम करनी है हिस्सेदारी, मतलब कितने लोगों को हिस्सा मिल रहा है वो लोग बढ़ाने हैं, तो फिर आप वो बढ़ाते जाइए, आपका हिस्सा कम होते जाएगा। तो जब आप 20 लोगों में डिवाइड करेंगे तो हिस्सा और कम होगा, 50 में करेंगे तो और कम होगा, 60 में करेंगे तो और कम होगा, एज सिंपल एज that. तो मिनिमम कितना है? तीन। तो मैक्सिमम एक्सटीरियर एंगल 120 हो गया। तो क्या मिनिमम इंटीरियर एंगल बता सकते हैं आप लोग? सर अब दोनों मिला के बना रहे हैं, दोनों की जो जोड़ी है वो मिला के बनाती है 180 डिग्री। ठीक है, तो जब एक्सटीरियर हो जाएगा मैक्सिमम, मतलब एक्सटीरियर अपनी हद तक पहुंच चुका है, इससे ज्यादा नहीं जा सकता, तो बचा हुआ दूरी या बचा हुआ वैल्यू कौन कवर करेगा? उसका बेस्ट फ्रेंड, उसके बाजू में रहने वाला मिनिमम। तो मिनिमम कैसे निकालेंगे? तो सर 180 में से जितना सबसे बड़ा एक्सटीरियर हो सकता है, कितना? 120, उसको कर दीजिए माइनस, तो आपको मिलेगा 60 डिग्री। अब यहां पे what is the minimum interior angle value possible, तो कितना? 60 डिग्री, जो कि किसमें होता है? एक रेगुलर ट्रायंगल में, जिसको आप प्यार से बुलाते हैं इक्विलैटरल ट्रायंगल, जिसके सारे साइड्स और सारे एंगल्स बराबर। यहां पे मैक्सिमम एक्सटीरियर एंगल कितना होगा सर? 120 डिग्री। इसका भी हमने प्रूफ आपको बता दिया है। एक बार फिर से, जब आपको मैक्सिमम हिस्सा किसी को देना हो, सबसे ज्यादा हिस्सा लेना हो या फिर आपको किसी को देना हो, तो आपको जितने लोगों के बीच में हिस्सा हो रहा है वो कम करना पड़ता है। एग्जाम्पल जो मैंने बताया कि यदि एक इंसान पिज्जा खाएगा तो वो पूरा पिज्जा खा लेगा, यदि दो व्यक्ति खाएंगे तो आधा आधा मिलेगा, तीन लोग खाएंगे तो एक तिहाई मिलेगा, चार लोग खाएंगे तो एक चौथाई मिलेगा। और ये आपको ही पता है कि एक तिहाई बड़ा होगा, एक चौथाई छोटा होगा। मतलब जब लोगों के बीच बंटवारा हो रहा है तो ज्यादा लोगों के बीच बंटवारा होगा तो हिस्सा कम हो जाएगा। ठीक है, हमें सवाल में क्या बोल रहा है, हमें सवाल में चाहिए सबसे ज्यादा हिस्सा। तो सबसे ज्यादा हिस्सा लेने के लिए सबसे कम होने चाहिए जिनके बीच में हिस्सा होना है। तो हिस्सा किसके बीच में होता है सर? साइड्स और एंगल्स के बीच में। कितने साइड्स या एंगल्स होते हैं सर? मिनिमम होता है तीन। तो इसीलिए आपने 360 को 3 से डिवाइड किया, इसका बंटवारा करना था और सबसे छोटा करना था, मतलब सबसे कम बंटवारा करना है, तो 3 से डिवाइड कर दिया, क्योंकि 3 से कम तो हो ही नहीं सकते। तो जब आप 3 से डिवाइड करेंगे तो हर एक को मिलेगा सबसे बड़ा हिस्सा, कितना बड़ा? 120 डिग्री। और इसी के साथ आपने निकाल लिया मैक्सिमम एंगल, कौन सा? Exterior angle. अब इंटीरियर में क्या करना है? इंटीरियर में मिनिमम निकालना है। तो मैक्सिमम मिनिमम की दोस्ती है भाई जय वीरू जैसी, कि अगर मैक्सिमम ने बोल दिया कि भाई एक्सटीरियर एंगल ने कि मैं हूं मैक्सिमम 120, बाकी भाई तू कवर कर ले, तो मिनिमम वाला बोलेगा ठीक है टेंशन मत लो अपन कवर करेंगे। तो उसने कितना कवर कर लिया? उसने खुद को कर लिया मिनिमम, और वो हो गया 60 डिग्री। क्या आपको ये समझ में आया? Yes sir. तो मिनिमम एंगल 60, मैक्सिमम एंगल 120 डिग्री होना चाहिए। कौन सा कॉन्सेप्ट यूज किया? सामान्य गणित, कि जब हिस्सा बड़ा करना हो तो जिनके बीच हिस्सा होना है उनको कम कर दो, तो उनको कम कर दिया। ये समझ में आया? जी सर। चलिए यहां पे कर रहा हूं मैं स्क्रीन को क्लियर एंड हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। परंतु काफी हर्ष और उल्लास से हमारी एक्सरसाइज यहां पे हो रही है खत्म, पर आपके लिए पढ़ाई करने के चांसेस कहां खत्म हो रहे हैं? Magnet Brains की वेबसाइट अब पूरी तरह से फंक्शनल है, मतलब आप हर एक क्लास का कंटेंट अलग अलग एक्सप्लोर कर सकते हैं। और न सिर्फ क्लास का कंटेंट, मतलब न सिर्फ NCERT बल्कि एग्जाम्पलर टेक्स्ट बुक या फिर और कोई टेक्स्ट बुक भी हमारे पास अवेलेबल है। उदाहरण के तौर पे जब आपकी मैथ्स की और साइंस की एग्जाम्पलर है वो सिक्स्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की सारी एग्जाम्पलर हमने कवर करने का पूरा प्रयास किया है। class 8 की जो आपकी एग्जाम्पलर साइंस की वो अवेलेबल है, मैथ्स की भी आपके लिए अवेलेबल हो रही है धीरे धीरे, तो आप उसको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। ठीक है, उदाहरण के तौर पे यदि आप क्लास 9 की एग्जाम्पलर खोलते हैं मैथ्स की, जो कि मैंने खुद पढ़ाई है, तो उसमें आपको चैप्टर वाइज कंटेंट मिलता है। इनफैक्ट हर एक चैप्टर के अंदर हमने आपके लिए एक्सरसाइज वाइज वीडियोस को डिवाइड कर दिया ताकि आप आसानी से अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से पढ़ाई कर पाए, आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। उदाहरण जब आप इसमें पहला टैब क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपका खुल जाता है वीडियो, जहां पे आपके गुरुवर मतलब मैं पढ़ा रहा हूं आपको फर्स्ट चैप्टर का फर्स्ट जो कॉन्सेप्ट है एंड जो एमसीक्यूज वाला पार्ट है वो क्लास नाइन का। तो आप तो अगले साल पढ़ेंगे, पर अभी से आपके लिए पता होना चाहिए। लेकिन आपके अगर कोई सगे संबंधी दोस्त मित्र हैं तो उन्हें कृपया सूचित करें और अपने साथ उनका भी ज्ञान वर्धन करें, मतलब ज्ञान को बढ़ाएं। इसी के साथ हम आ जाते हैं हमारे वीडियो के एंड पे। तो इस पूरे वीडियो में हमारा फोकस था एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझने को, जिसका नाम था exterior angle property of a polygon. इसमें विशेषकर हमने जो सवाल सॉल्व किए वो थे रेगुलर पॉलीगन के एक्सटीरियर और इंटीरियर एंगल के बारे में। आपको ये सवाल समझ आए होंगे, ऐसी मेरी आशा है। यदि कोई समस्या है तो कोई बात नहीं, वीडियो दोबारा देखिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, कोई डाउट नहीं रहेंगे। ऐसा हम हर बार प्रयास करते हैं। आगे आपको पता है अगले वीडियो में हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे फोकस करेंगे, तो रेगुलरली आपको पढ़ाई करनी है। एंड यस, वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए, बिकॉज आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली में जब आप नॉलेज को स्प्रेड करेंगे तो वो एक अच्छी आदत होती है। बाकी आपके एग्जाम्स तो चलते रहते हैं, तो रेगुलरली पढ़ाई करते रहिए। स्टे होम, स्टे सेफ, अपना ख्याल रखिए। Good day, bye bye, take care.